हेलो नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Saroj, मेरे Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज आपको हम बताएंगे घर की ही रसोई की ऐसी चीज़ से जो आज तक आपने कभी नहीं देखी होगी और नहीं सोचा होगा कि इस रसोई की Kitchen की ऐसी चीज़ से आप weightloss कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप जितना चाहें उतना वजन कम कर सकते हैं। अगर आप नौ रात्रियों का फास्ट रख रहे हैं तब भी आप उस रेसिपी को बना सकते हैं, या आप डाइटिंग पे हैं तब भी उस रेसिपी को आप बना सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग परेशान हो जाते हैं motapa कैसे कम करना है। बट आप घर की ही रसोई की जो रखी हुई चीज़ें होती है ना, जो अक्सर आपको नहीं पता होती हैं, उनसे ही आप ये जो weightloss है बहुत ही स्पीड से कम कर सकते हैं दोस्तों। और आप अगर फास्ट भी रख रहे हैं उसमें भी आप इसको खा सकते हैं, क्योंकि फास्ट में भी ये चीज़ आप खा सकते हैं और आपका जितना चाहे motapa है ना उतना आप कम कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हम रेसिपी बनाना स्टार्ट कर लेते हैं।
तो यहाँ पे मैंने समा के चावल लिए हैं, तो इसको आप सांवकिया भी बोल सकते हैं। छोटे वाले जो साबूदाना अलग होते हैं और सांवकिया अलग होते हैं, इसको आप समा के चावल भी बोल सकते हैं। ये आपके फास्ट में भी काम आता है। आप जैसे नवरात्रि के फास्ट रख रहे हैं उसमें भी आप इसको खा सकते हैं। और दोस्तों सबसे मेन कि आपकी बॉडी में एनर्जी भी देगा और आपको भूख भी बहुत ही कम लगेगी, भूख भी लंबे समय तक नहीं लगेगी इससे। और सबसे मेन चीज़ जो आप weight से परेशान हैं या फास्ट में आप weight को भी और भी ज़्यादा स्पीड से कम करना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने साथ में ही लिया है गुड़। गुड़ भी हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और हमारे बहुत ही स्पीड से खून को साफ़ करने में, हमारी बॉडी में इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने में और एनर्जी देने में गुड़ हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो दोस्तों ये घर की ही रसोई की चीज़ है और फास्ट में भी आप इनको खा सकते हैं और आपका weight भी ख़त्म कर सकते हैं, वो भी बहुत ही स्पीड से। तो दोस्तों दोनों चीज़ों से आपका weight बहुत ही स्पीड से कम भी होगा और आप इसको फास्ट में भी खा सकते हैं। अगर आप एक बार खाएंगे तो आपको चार पाँच घंटे बिल्कुल भी भूख का एहसास नहीं होगा और आपकी बॉडी में एनर्जी भी बनी रहेगी और आपकी इससे इम्यूनिटी भी स्ट्रॉन्ग रहेगी, क्योंकि जब फास्ट में थोड़ी वीकनेस आ जाती है वो बिल्कुल भी नहीं लगेगा और आपका जो सबसे मेन weight है वो भी ख़त्म होता रहेगा, क्योंकि इससे बहुत ही स्पीड से weight ख़त्म होता है। तो यहाँ पे मैंने लिया है इसमें एक लीटर पानी। तो एक लीटर पानी को हम सबसे पहले गर्म करेंगे। तो पानी को मैंने गर्म करने के लिए रख दिया है, क्योंकि दोस्तों ये दो टाइप का बनता है। वैसे तो बहुत ज़्यादा टाइप के बनाए जाते हैं ये समा के जो चावल होते हैं, दूध में भी बनता है, बट आपको weight बिल्कुल स्पीड से ख़त्म करना है तो दूध नहीं डालना है इसके अंदर, क्योंकि हमें दूध की कोई भी चीज़ इसमें ऐड नहीं करनी है। तो इसीलिए आपको इसी तरीके से इसको।
तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने साबूदाना को जो मैंने समा के चावल लिए थे, गर्म पानी हमारा हो चुका है बिल्कुल अच्छे से, तो इसमें मैंने इसको डाल दिया है। और दोस्तों मैंने 200 ग्राम लगभग एक किलो चाव, एक किलो पानी में मैंने 200 ग्राम समा के चावल लिए हैं, क्योंकि ये दोस्तों बहुत ही ज़्यादा छोटे होते हैं, इसमें चिपचिपापन बिल्कुल भी नहीं होता है और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आप इसकी इस तरीके से रेसिपी बना सकते हैं या इसकी खिचड़ी भी बना सकते हैं, बट ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करते हैं। अगर फास्ट है तो फास्ट में भी इसको खा सकते हैं, वैसे भी आप नॉर्मली में weight ख़त्म करना चाहते हैं तो इसको नाश्ते में बना सकते हैं, शाम के खाने में भी इसको हल्का है खा सकते हैं। तो ये अच्छे से उकाल आ चुका है, देख सकते हैं। तो ये इसके झाग हैं, इसके झाग आप बाहर भी निकाल सकते हैं, नहीं तो इसमें रख भी सकते हैं, क्योंकि ये साफ हो जाता है, बिल्कुल अच्छे से साफ हो जाता है जैसे इसकी झाग आप निकाल लोगे तो। इसमें दोस्तों कैलोरीज बहुत ही कम पाई जाती हैं, इसमें ना के बरोबर कैलोरीज होती हैं और हमारे जो बॉडी के अंदर ये जाने के बाद में हमारे weight को ख़त्म करता है, बहुत ही स्पीड से ख़त्म करता है इसके जो समा के चावल बोला जाता है इसको। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे से पक चुका है और ये बहुत ही कम समय में भी पक जाता है दोस्तों, इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है पकने में भी। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसमें एक गिलास पानी का और डाला है। यहाँ पे मैंने डाला है इसमें गुड़ के टुकड़े डालेंगे, दो से तीन इसमें गुड़ के टुकड़े डालेंगे। मीठा आपके स्वाद के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, गुड़ में बिल्कुल भी fat नहीं होता है, तो हमारी बॉडी में गुड़ बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है, इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग भी करता है, आपके खून को बिल्कुल प्योर करता है, साफ करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। स्किन के लिए भी गुड़ बहुत ही अच्छा होता है और भी दोस्तों बहुत सारी बीमारियों के लिए गुड़ बहुत ही अच्छा होता है और गुड़ में बिल्कुल भी weight नहीं होता है, तो इसलिए इसमें मैंने गुड़ का यूज़ किया है। अगर आप वैसे खाना चाहते हैं चीनी भी डाल सकते हैं, पर चीनी में बहुत ज़्यादा मीठे में शुगर में बहुत ज़्यादा fat होता है, तो इसलिए मैंने गुड़ का इसमें इस्तेमाल किया है क्योंकि हमें weightloss करना है। तो ये बन चुका है। यहाँ पे मैंने साबुती ली है इलायची, तो इलायची की बहुत ही अच्छी खुशबू भी आएगी और बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा इससे। तो इलायची दाना मैंने डाल दिया है, थोड़ा सा मैंने डाला है ऊपर से ड्राई फ्रूट। अगर आपको पसंद है तो आप डाल सकते हैं ड्राई फ्रूट, नहीं तो इन चीज़ों को आप स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नवरात्रों की स्पेशल डिश बनके तैयार हो चुकी है और आपका weightloss करने की भी।
दोस्तों ये खाने में इसका जो टेस्ट ना बहुत ही अच्छा आएगा, आप ट्राई करिए नवरात्रों में। अगर आप फास्ट रख रहे हैं तो, अगर वैसे भी खाना चाहते हैं तो weightloss करना है तो आप वैसे भी इसको खा सकते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही हेल्दी है और शरीर के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे कर में करने वाली चीज़ है। तो मैंने इसकी पूरी जानकारी नीचे लिख रखी है, तो वहाँ जा कर के इसकी पूरी जानकारी आप ले सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप दूध में बनाना चाहते हैं, weight नहीं ख़त्म करना चाहते हैं तो आप दूध में बना सकते हैं, बट इस तरीके से भी एक बार ट्राई करेंगे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी और आपका बहुत ही स्पीड से weight भी ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों video अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। तो आज के लिए इतना ही, thank you.